गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में विजयनगर साम्राज्य के तुलुव वंश के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, ये वीडियो देखने से पहले मैं आपको याद दिला देना चाहती हूँ कि इससे पहले भी हमने विजयनगर साम्राज्य के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ाया है, तो आप पहले वाले वीडियोस को अच्छे से देखिएगा, आपको एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं विजयनगर साम्राज्य का तुलुव वंश। विजयनगर साम्राज्य, जिसे कर्नाट साम्राज्य और पुर्तगालियों द्वारा विसनगर साम्राज्य भी कहा जाता था, भारत के डेक्कन अर्थात दक्कन क्षेत्र में यह स्थित था। यह 1336 में संगम राजवंश के दो भाई हरिहर राय और बुक्का राय द्वारा स्थापित किया गया था, जो गोपालक समुदाय के सदस्य थे और वे यादव वंश से थे। विजयनगर साम्राज्य 1336 से 1646 तक मध्यकालीन समय का एक साम्राज्य था। इसके राजाओं ने 310 वर्ष तक राज किया। अब देखिएगा तुलुव वंश 1505 से 1570 ईस्वी। 1505 ईस्वी में नरसा नायक अर्थात नरसा नायक जो सालुव नरसिंह के अल्पवयस्क पुत्र का संरक्षक था, के पुत्र वीर नरसिंह ने सालुव नरेश इम्माडि नरसिंह की हत्या करके स्वयं सिंहासन पर अधिकार कर लिया और विजयनगर साम्राज्य के तृतीय या तुलुव राजवंश की स्थापना की। वीर नरसिंह के इस प्रकार राजगद्दी पर अधिकार करने को विजयनगर साम्राज्य के इतिहास में द्वितीय बलापहार की संज्ञा दी गई है। वीर नरसिंह के इस कुकृत्य के विरुद्ध संपूर्ण विजयनगर साम्राज्य में उसके विरुद्ध व्यापक असंतोष फैल गया। वीर नरसिंह अपने शासन के चार वर्षों में आंतरिक विद्रोहों एवं बाह्य आक्रमणों का मुकाबला करता रहा। 1509 ईस्वी में उसकी मृत्यु के बाद उसका अनुज कृष्ण देवराय सिंहासनारूढ़ हुआ। कृष्ण देवराय जो 1509 से पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में यह विजयनगर साम्राज्य में महानतम एवं भारत के महान शासकों में से था। उन्होंने विजयनगर साम्राज्य को समृद्ध और गौरव के चरमोत्कर्ष पर पहुंचाया। कृष्ण देवराय बड़ी विषम परिस्थितियों में सिंहासनारूढ़ हुआ। विजयनगर के अनेक सामंत शासक विद्रोही हो गए थे। उड़ीसा के गजपति नरेश ने साम्राज्य के पूर्वी और उदयगिरी के क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया था। उत्तर एवं पश्चिम में क्रमशः बीजापुर और पुर्तगाली भी विजयनगर पर अधिकार करने की योजना बना रहे थे। सर्वप्रथम उसने विद्रोही सामंतों का दमन किया। 1513 ईस्वी में उसने गजपति शासक से उदयगिरी जीता तथा सबसे महत्वपूर्ण 1520 ईस्वी में उसने बीजापुर को पराजित करके संपूर्ण रायचूर दोआब पर अधिकार कर लिया। कृष्ण देवराय ने बीदर और गुलबर्गा पर आक्रमण करके बहमनी सुल्तान महमूद शाह को कारागार से मुक्त करके बीदर की राजगद्दी पर आसीन किया और इस उपलब्धि की स्मृति में कृष्ण देवराय ने यवन राज स्थापनाचार्य का विरुद्ध धारण किया। कृष्ण देवराय के पुर्तगालियों के साथ अच्छे संबंध थे, जिसका मुख्य कारण था पुर्तगालियों का बीजापुर से शत्रुता एवं घोड़ों की आपूर्ति। पुर्तगालियों ने विजयनगर के साथ संधि की शर्तों के अंतर्गत केवल मात्र विजयनगर को ही आयोजित घोड़े बेचने का वचन, आयातित घोड़े बेचने का वचन दिया था। 1510 ईस्वी में अल्बुकर्क ने फादर लुई को कालीकट के जमोरिन के विरुद्ध युद्ध संबंधी समझौता करने और भटकल में एक कारखाने की स्थापना की अनुमति मांगने के लिए विजयनगर में कृष्ण देवराय के दरबार में भेजा। कृष्ण देवराय एक महान सेना नायक एवं विजेता ही नहीं, अपितु एक महान प्रशासक भी प्रशासक भी थे। उन्होंने अपने प्रसिद्ध तेलुगु ग्रंथ आमुक्त माल्यद में अपने राजनीतिक विचारों और प्रशासकीय नीतियों का विवेचन किया है। उन्होंने इस ग्रंथ में आमुक्त माल्यद में राजस्व के विनियोजित विनियोजन एवं अर्थव्यवस्था के विकास पर विशेष बल देते हुए लिखा है कि राजा को तालाबों एवं सिंचाई के अन्य साधनों एवं अन्य कल्याणकारी कार्यों के द्वारा प्रजा को संतुष्ट रखना चाहिए। राजा को कभी भी धर्म की अवहेलना नहीं करनी चाहिए। एक महान प्रशासक होने के साथ साथ वह एक महान विद्वान, विद्या प्रेमी और विद्वानों का उद्धार संरक्षक भी था, जिसके कारण वे अभिनव भोज के रूप में प्रसिद्ध हैं। उसका शासनकाल तेलुगु साहित्य का क्लासिकी युग माना जाता है। उसके दरबार को तेलुगु के आठ महान विद्वान एवं कवि, जिन्हें अष्ट दिग्गज कहा जाता है, सुशोभित करते थे। अतः उसे आंध्र भोज भी कहा जाता है। अष्ट दिग्गज तेलुगु कवियों में पेडाना सर्वप्रमुख थे, जो संस्कृत एवं तेलुगु दोनों भाषाओं के ज्ञाता थे, जिन्हें कृष्ण देवराय ने विशेष रूप से सम्मानित किया। उन्होंने अनेक मंदिरों, मंडलों, तालाबों आदि का निर्माण कराया। अपनी राजधानी विजयनगर के निकट नागलापुर नामक नगर की स्थापना की। उसके शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पायस ने विजयनगर साम्राज्य की यात्रा और कुछ समय तक कृष्ण देवराय के दरबार में भी वो रहा था। पायस ने कृष्ण देवराय के व्यक्तित्व और उसके शासनकाल का विस्तार से विवेचन करते हुए लिखा है कि वह अत्यधिक विद्वान और सर्वगुण संपन्न नरेश है, जैसा कि शायद ही कोई अन्य हो सके। वह महान शासक एवं एक अत्यंत न्यायप्रिय व्यक्ति है। पायस ने विजयनगर राजधानी की अतिशय प्रशंसा की और लिखा कि इसके बाजारों में संपूर्ण विश्व की ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो न बिकती हो। विजयनगर के आकार का उल्लेख करते हुए लिखता है कि आकार में वह है, अर्थात विजयनगर रोम के समान विशाल एवं सुविस्तृत है। इस नगर में असंख्य लोग रहते हैं जिनकी संख्या का मैं भय के कारण उल्लेख नहीं कर सकता हूँ।
कि कहीं इसे अतिशयोक्तिपूर्ण न माना जाए। कृष्ण देवराय के काल में एक अन्य पुर्तगाली यात्री डुआर्ट बारबोसा ने भी यात्रा की, जिसने समकालीन सामाजिक एवं आर्थिक जीवन का बहुत सुंदर वर्णन किया है। कृष्ण देवराय ने बंजर एवं जंगली भूमि को कृषि योग्य बनाने की कोशिश की। उसने विवाह कर जैसे अलोकप्रिय करों को समाप्त करके अपनी प्रजा को करों से राहत दी। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा में कृष्ण देवराय को भारत को सर्वाधिक शक्तिशाली शासक बताया है। उसने हजारा मंदिर तथा वट्ठल स्वामी के मंदिरों का निर्माण करवाया था। वह हिंदू धर्म के सभी संप्रदायों का सम्मान आदर करता था, यद्यपि उसकी अपनी आस्था वैष्णव धर्म में थी। अगला शासक आता है अच्युत देवराय, जो पंद्रह से 1542 ईस्वी में थे। कृष्ण देवराय ने अपनी मृत्यु से पूर्व अच्युत देवराय को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। उसने कृष्ण देवराय के जमाता राम राय को शासन में सहभागी, जो संयुक्त शासक थे। अच्युत देवराय के शासनकाल में पुर्तगालियों ने तुत्तीकोरम के मोती क्षेत्र पर विजय प्राप्त कर ली थी। इसके शासनकाल में पुर्तगाली यात्री नुनिज विजयनगर साम्राज्य की यात्रा पर आया था। अच्युत देवराय ने महामंडलेश्वर नामक एक नए अधिकारी की नियुक्ति की। सदाशिव, जो 1542 से 1570 ईस्वी में शासक था। सदाशिव राय विजयनगर साम्राज्य का नाम मात्र का शासक था। शासन की वास्तविक शक्ति आरवीडु वंश के मंत्री रामराय के हाथों में थी। रामराय की नीति का एक महत्वपूर्ण लक्षण था दक्खन के सुल्तानों के झगड़ों में उसका सक्रिय हस्तक्षेप, जिसमें उसको सफलता मिली। इससे पूर्व इस नीति का पालन किसी विजयनगर शासक ने नहीं किया था। उसने पुर्तगालियों से एक व्यापारिक समझौता किया, जिससे बीजापुर के राजा को घोड़ों की बिक्री बंद कर दी गई। रामराय ने विजयनगर की सेना में बहुत बड़ी संख्या में मुसलमानों की भर्ती शुरू की। तालीकोटा, जिसे रा, राक्षसी तग, तगड़ी का युद्ध भी कहा जाता है, ये 23 जनवरी पंद्रह ईस्वी में हुआ था। विजयनगर की बढ़ती हुई शक्ति से दक्षिणी सुल, सुल्तानों में इतनी आशंकित जो सल्तनतें वो इतनी आशंकित हो गई थी कि उन्होंने पुराने मतभेदों को भुलाकर आपस में एक होने का निश्चय किया। तालीकोटा युद्ध के समय विजयनगर का शासक सदाशिव राय था। उन्होंने अपने शत्रु को पराजित करने के लिए सैनिक महासंघ का गठन किया। विजयनगर साम्राज्य विरोधी इस महासंघ में अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा और बीदर शामिल थे। गोलकुंडा और बरार के मध्य पारस्परिक शत्रुता के कारण बरार इसमें शामिल नहीं हुआ। युद्ध की शुरुआत बीजापुर के सुल्तान अली आदिल शाह ने विजयनगर से रायचूर, मुदगल, एदोनी आदि किलों की वापसी की मांग के द्वारा की। रामराय ने इस मांग को ठुकरा दिया। तेईस जनवरी पंद्रह में संयुक्त सेनाओं ने तालीकोटा जो राक्षसी तगड़ी या बन्नी हट्टी का युद्ध के नाम से भी जाना जाता है, के युद्ध में विजयनगर की सेना को बुरी तरह पराजित किया। सत्तर वर्षीय राम राय वीरतापूर्वक लड़ा, किंतु उसे घेर कर मार डाला गया। विजयनगर शहर को निर्ममता पूर्वक लूटा गया। बन्नी हट्टी या तालीकोटा के युद्ध ने सामान्य रूप से विजयनगर साम्राज्य के शानदार युग का अंत किया। इस युद्ध का वास्तविक कारण विजयनगर के प्रति दक्षिणी सल्तनतों को की सम्मान, ईर्ष्या और घृणा थी। यह एक प्रकार का राजनीतिक युद्ध था। इस युद्ध पर का प्रत्यक्षदर्शी शेवेल था। उसने लिखा है, तीसरे दिन के अंत का प्रारंभ देखा। विजयी मुसलमान रण क्षेत्र में विश्राम तथा जलपान के लिए ठहरे थे, पर जब वे राजधानी पहुँच चुके थे तथा उस समय के बाद से पाँच महीनों तक विजयनगर को चैन नहीं मिला। उन्होंने नदी के निकट विठल स्वामी के मंदिर के शान से सजे हुए भवनों में भयंकर आग लगा दी। दक्षिणी सल्तनतों के पुनः आपसी मतभेदों से विजयनगर साम्राज्य को रामराय ने रामराय के भाई तिरुमल के अधीन पुनः शक्ति पर प्राप्त करने का अवसर मिल गया। तो देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने विजयनगर साम्राज्य के तुलुव वंश के बारे में जानकारी प्राप्त की। वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है और यदि आप लोगों के पास कोई भी सुझाव है तो आप हमें भेज सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और इसी प्रकार से बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।